एक घने जंगल में एक कराल केशर नाम का शेर रहता था, उसके साथ एक धूशरक नाम का गी दड़ रहता था, एक दिन में शेर एक हाथी के शिकार में उससे जगड पड़ा, उसी समय वह कई तरह से घायल हो गया, और यही नहीं उसका एक पैर भी तूट गया, वह किसी तरह अपनी गुफा पहुँचा, कई दिनों तक भूखा रहा, वह घायल होने के कारण किसी जानवर का शिकार नहीं कर पा रहा था, तब उसने उसके साथ ही गीदड को कहा, कि तुम किसी जानवर को यहां लेकर आओ, और मैं उसको यहां मार दूँगा, उसकी बात ही हरी भरी घास खा रहा था, तब वहां गीदड उसके पास गया, और उसे कहने लगा, मामा, आप यह रूखी सूखी घास क्यों खा रहे हो, और आप दिखने में भी बहुत कमजोर दिख रहे हो, तब उस गधे ने कहा, भांजे, क्या कहूं तुम्हें, यह धोबी मेरे पर कई अत्याचार करता है, मैं जब भारी माल उठाते कहीं रुख जाता हूँ, तो वहां मुझे पीछे से बहुत लाठियां मारता है, और किसी भी तरह का अच्छा भोजन नहीं करवाता, यहां तक कि वह मुझे घास भी लाकर नहीं देता, मुझे स्वयम नदी के पास आकर चुन-चुन कर खास खानी पड़ती है, तभी गीदर बोला कि आप जंगल में चलिये, वहां कोमल घास से भरा हुआ मैदान है, जहां आप जितना चाहे उतना घास खा सकते हो, और इतनी हरी-भरी है कि आप कुछ ही दिनों में हश्ट-पुष्ट हो जाओगे, तभी गधा गीदर बोला कि मेरे जैसे शिकार होने वाले जानवर वहां कैसे जा सकते हैं, जैसे ही मैं जाओंगा तो वहां पर कोई जंगली जानवर मेरा शिकार कर लेगा, तभी वो गीदर बोला कि वह इलाका मेरा है, वहां मैंने कई अत्याचार सहने वाले गधों को लाकर रखा है, वह कई गर्दब कन्याएं हैं जो पूरी तरह से वैस्क हो गई हैं उन्होंने मुझे आते समय कहा कि पास के गाव से कोई सुन्दर गर्दब पती लेकर आना जो हमारे लायक हो यह कहकर गीदब बोला मुझे इसी गाव में तुम ही मिले जो इतने समझदार और सुन्दर हो यह सुनकर गधा उसके पीछे जंगल की और प्रस्थान कर दिया गीदब उसे शेर की गुफा तक ले आया जब गधे ने शेर को खड़े होकर उसके पीछे भागते देखा तो वहां उसी समय वहां से भाग खड़ा हुआ फिर गीदब शेर को कहने लगा तुम यही हिम्मत से हाथी से लड़ने गए थे जो गधे को भी अपने पंजे में न पकड़ पाया तभी शेर ने अपनी दबी आवाज में कहा कि मैं अभी तक तयार नहीं हुआ था इसी लिए वहां गधा मेरे पंजे की वार से बच गया नहीं तो इस बार से कोई हाथी भी न बच पाए तभी शेर ने कहा कि तुम अब किसी और जानवर को लेकर आओ जिससे हम अपनी भूख मिटा पाए